आप सभी को नमस्कार। आज हम आपको बताएंगे corona काल में काढ़ा बनाकर Immunity कैसे अपना बूस्ट करें और कुछ इस तरह से आपको काढ़ा बताएंगे बनाने के लिए। इससे आपके प्लेटलेट्स इंक्रीज होते हैं, सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, सारे रोग का इलाज है ये काढ़ा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग काली मिर्च, लौंग, अदरक आप देख सकते हैं। फिर से आपको ये दालचीनी हो गया, तुलसी की पत्ता हो गया, गिलोय हो गया, ये सारा आपको यूज़ करना है और इसका आपको काढ़ा बनाना है। अगर गिलोय नहीं भी मिले तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत लोगों को परेशानी होगी, लेकिन मिल जाए तो बहुत ही उचित है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग पैन लेंगे, पैन में दो गिलास पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद हम लोग जो वो बताए थे मिश्रण, उसको छोटे से खल में उसको कूट लेंगे अच्छे से। जैसे देखिए ये हमने कूट रखा है, इसमें गिलोय है और बहुत सारे चीज़ आप मतलब जितना आटे उसमें आप कूट लें, कूट कूट के अलग से रख लें। जैसे गिलोय और ये काली मिर्च हमने कूट ली है और तुलसी के पत्ते अब हम इसको छोटे छोटे टुकड़े करके इसमें डाल देंगे। ये देख सकते हैं, तब तक मेरा पानी बॉईल हो चुका है। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये पानी जब 10 मिनट पाँच दस पंद्रह मिनट के हो जाएंगे तो ये सारे टुकड़े आप डाल देंगे उसमें और 20 से 25 मिनट तक बॉईल होने देंगे। बॉईल होने के बाद आप क्या करें कि तब तक आप ये जो कुटी हुई चीज़ है और जो आपने नहीं डाला है वो आप डाल सकते हैं। ये जो है गिलोय, जिन्होंने नहीं देखा है कभी भी, ये किसी दूसरे पेड़ पे ये फल रहते हैं, ये पौधे के जड़ नहीं होती है। और भगवान राम ने अमृत वर्षा जब करवाई थी बानर सेना को जीवित करने के लिए, तो ये पौधे जहाँ जहाँ बारिश हुई थी ये जन्मे थे। बहुत ही लाभकारी है। इसको संस्कृत में अमृता भी कहा जाता है। अमृत है दोस्तों, इसीलिए इसका सेवन करके आप corona से बच सकते हैं। ये देखिए हम सारे डाल रहे हैं, पानी बॉईल हो चुका है, इसलिए अब हम इसमें डालेंगे। डालने के बाद आप इसको चलाएंगे, एक छोटे से चम्मच ले लेंगे और चम्मच से इसको चलाते रहेंगे।
जब तक ये एक गिलास, दो गिलास जो पानी हमने डाला था, एक गिलास पानी नहीं हो जाए, तब तक आपको ये चलाते रहना है। चलाने के बाद आप इसको गर्म ही सर्व करेंगे, गुनगुना रहे तभी आप इसका सेवन करेंगे तो काफ़ी लाभ होगा। आपके फेफड़े मजबूत होते हैं, आपकी कोई भी बुखार हो, किसी भी तरह का सर्दी जुकाम हो, ये सारे दूर हो जाते हैं। और भी इसके बहुत सारे गुण हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करेंगे और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो चलिए, ये देखिए बॉईल हो रहा है। बॉईल होने के बाद इसको छान लेंगे और ये जो टुकड़ा है इसको बाद में भी आप यूज कर सकते हैं, एक दो बार और बना सकते हैं। और बनाने के बाद ये सर्दी, खांसी, बुखार, ब्लड प्लेटलेट्स और Immunity booster का काम करेगा। ब्लड प्लेटलेट्स जिनके कमज़ोर कम हैं, जैसे डेंगू के मरीज को कम हो जाते हैं, तो उसमें भी ये अच्छा काम करता है। धन्यवाद दोस्तों, लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। हमारा भारत स्वस्थ हो, इसीलिए सबको शेयर करके ज़रूर ये जानकारी देंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।